शोशल मीडिया साइट पर मोबाइल नमबर देख दोस्ति के लिए किया मैसेज फिर शुरू हुआ दूट का ऐसा खेल राइज़णी जयपुर में सोशल मीडिया पर रोस्तिकर लोगों की फोटो एडिट कर अशलील बनाकर वसूली करने वाले गिरोह की कर्टू ठमने का नाम ने के लिए रही एक कईया से मामले सामने आने के बाद गिरोह नए-ए नए लोगों को फसा कर मोटी रकम वसूल रहा ह अब बजाज जिननगर में एक युवक ने दो युवतियों सहित चार लोगों के हलाफ ब्लैक मेलिंग कर 1.75 लाख रुपे बसूल लेने के साथ और बसूली के लिए धमकी देने का मामला दर्स करवाया है रिपोर्ट में बताई गया है कि शोशल मीडिया की एक साइट देखकर कसी को वाथसएप मैसेज किया फिर उस नमबर को ब्लोक किया इसके बाद एक अन्य नमबर से फोन किया और फिर फोन करने वाले ने धमकी दी कि पंडित का नमबर गलत साइट पर डाल देंगे दमकी देने वाले ने पीरित के Facebook से पीरित और उसके परिवार के फोटो डाउनलोड की और एदिट करके उन फोटो क असलील बनाए। फोन करने वालों ने रुपटे मांगते हुए पीरित को ही WhatsApp पर उसके और परिवार की एदिटेड असलील फोटो भीजेत। दमकी दी कि रुपए नहीं दिये गए तो ये तस्वीरे फेस्बुक फ्रेंज में वाइरल कर देंगे भाई को भेजी फोटो का स्कूल चोड भेजा तो दी रखा भोगे गिरो ने रुपए नहीं देने पर पिरित के भाई को भी बढ़ी एडिटेट फोटो वाट्सेप पर भीज दी इसका स्क्रीन शोट लेकर पिरित को भेजा और धमकी दी कि अब इन फोटो को सेशल मीडिया पर वाइरल कर देंगे तब फिरिक दर गया और गिरो द्वारा बढ़ाए गए अकांट के रही किस्तों में कुल एक लाग पेचितर हजार रुपए ओनलाइन दी लेकर आप भी ब्लैकमेल करके रुपए मांगे जा रही है